हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों आज हम क्लास 12th के फिजिक्स के मॉडल सेट के जितने भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं, लघुत्तरीय एवं दीर्घोत्तरीय, उन सभी प्रश्नों का इस वीडियो में हल देखेंगे। तो आप बस से अंत तक जो बने रहेगा, क्योंकि यह जो सेशन बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, खासकर बोर्ड के लिए जो इस साल एग्जाम देंगे। तो चलिए बारी बारी से देखते हैं प्रश्नों को। तो जैसा कि हम लोग पिछले वीडियो में देखे थे संपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को 1 से 70 तक, और इस वीडियो में देखेंगे 1 से 20 तक के लघुत्तरीय एवं 1 से 6 तक के दीर्घोत्तरीय प्रश्नों को। तो इस प्रकार से आप क्वेश्चन देख लीजिए, जो जो प्रश्न मॉडल सेट में है वही प्रश्न आपको करवाया जाएगा। तो आप बस अंत तक जो बने रहिएगा, क्योंकि यह जो सेशन बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। इस प्रकार से आप क्वेश्चन देख लिए। तो चलिए इसके हल को बारी बारी से देखते हैं। और आज का फर्स्ट प्रश्न है कि समविभवी तल से आप क्या समझते हैं। बिल्कुल ही यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये बोर्ड के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ये बार बार हमारे बोर्ड एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं कि समविभवी तल से आप क्या समझते हैं। तो बिल्कुल ही आसानी से समझेंगे कि विद्युत क्षेत्र में खींची गई वह तल जिसके प्रत्येक बिंदु पर विभव का मान समान रहता है समविभवी तल कहलाता है। इतना लिख देते हैं तो फुल मार्क्स मिल जाएगा। और इसमें विद्युत की विद्युत क्षेत्र की दिशा विद्युत क्षेत्र के लंबवत होती है, यानी कि 90 डिग्री पर होती है, ये भी याद रखिएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है। इन प्रश्नों को आप सही से एक कॉपी पर जरूर उतार लीजिएगा, क्योंकि इन्हीं प्रश्नों में से ही बोर्ड एग्जाम में अब आने वाले हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि स्थिर वैद्युत गॉस प्रमेय को लिखें, यानी गॉस प्रमेय को लिखने को बोल रहा है तो बिल्कुल ही आसानी से लिखेंगे कि किसी बंद पृष्ठ से होकर गुजरने वाला कुल विद्युतीय फ्लक्स के उस पृष्ठ के द्वारा घेरे गए कुल आवेश के एक बटा एप्सिलॉन not गुना होता है। बिल्कुल ही आसानी से समझ सकते हैं कि किसी बंद पृष्ठ से होकर गुजरने वाला कुल विद्युतीय फ्लक्स के उस पृष्ठ के द्वारा घेरे गए कुल आवेश का एक बटा एप्सिलॉन not गुना होता है, नहीं कि फाई ई बराबर होता है Q into one upon epsilon naught, यानी कि ये लिख देते हैं तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा, इतना अगर लिख देते हैं। इन प्रश्नों को एक बार कॉपी पर जरूर उतार लीजिएगा और इस वीडियो को अगर एक से दो बार भी देख लेते हैं तो आप, आपको फुल एंड फाइनल याद भी हो जाएगा बिल्कुल ही आसानी से। और यहाँ पे जो प्रश्न है कि धारा के ऊष्मीय प्रभाव के जूल नियमों को लिखे, काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है, वीवीआई प्रश्न है। धारा के ऊष्मीय प्रभाव के जूल नियमों को लिखें तो जूल के द्वारा निम्नलिखित नियम दिए गए। प्रथम है कि ऊष्मा का परिमाण धारा के वर्ग के समानुपाती होता है जब प्रतिरोध यानी कि आर और समय नियत हो, अर्थात एच समानुपाती आई स्क्वायर, और जहाँ आर और टी ये नियत है। ठीक, ऊष्मा का परिमाण धारा के वर्ग के समानुपाती होते हैं, एच जो है ऊष्मा और धा, धारा जो है आई के यानी कि वर्ग के समानुपाती हो जाएगी, और वहीं आर और टी नियत है। तो उसी प्रकार से दूसरा है कि प्रतिरोध के समानुपाती होता है, यानी कि ऊष्मा का परिमाण प्रतिरोध के समानुपाती होता है एच समानुपाती आर, यानी कि एक एक करके हम समानुपाती करते जाएंगे और नियत रखते जाएंगे। एक बार एच के साथ आई को समानुपाती करेंगे, एक बार प्रतिरोध के साथ समानुपाती करेंगे और एक बार समय के साथ समानुपाती करते हैं। बिल्कुल ही आसानी से करेंगे। तो इसमें था कि धारा के वर्ग के समानुपाती होता है तो ए समानुपाती आई स्क्वायर, और इसमें है ऊष्मा का परिमाण प्रतिरोध के समानुपाती होता है ए समानुपाती आर, जहां आई और टी नियत है। तो इसमें है कि ऊष्मा ऊष्मा का परिमाण समय के समानुपाती होता है, तो इसमें एच समानुपाती टी हो जाएगा, जहां आई और आर यहाँ पे नियत दिया गया है। तो तीनों समीकरण को मिलाते हैं तो एच बराबर होता है आई स्क्वायर आर टी, ये अंतिम निकल कर आता है। बिल्कुल इसे आसानी से समझेंगे और एक बार इसे अच्छे से स्क्रीनशॉट भी ले सकते थे, तो एक बार आसानी से इसे आप पढ़ लीजिए। उम्मीद करते हैं आपको ये सेशन अच्छी लग रही होंगी और समझ में आ रहा होगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे चौथा ना जो प्रश्न है कि प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या है, बिल्कुल ही ये आसानी से समझेंगे और ये काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या है। जब किसी धातु सतह पर प्रकाश पड़ता है तो उस धातु सतह से प्रकाश इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होने लगता है और इस घटना को ही प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं और तथा इससे निकलने वाले इलेक्ट्रॉनों को प्रकाश इलेक्ट्रॉन भी कहते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि जब प्रकाश, जब किसी धातु सतह पर प्रकाश जब पड़ता है तो धातु सतह से प्रकाश इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होने लगता है और इस घटना को ही प्रकाश का विद्युत प्रभाव कहते हैं, प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं तथा इससे जो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं उसे प्रकाश इलेक्ट्रॉन के नाम से भी जानते हैं। बिल्कुल ये बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। इन प्रश्नों का एक बार प्लीज़ करके कॉपी पर उतार कर इसे प्रैक्टिस करते रहिए, क्योंकि प्रैक्टिस करते हैं तो आपसे को कोई नहीं हरा सकता है, यानी कि आपकी प्रैक्टिस रहेगा तो यानी कि बोर्ड में कोई भी प्रश्न आए आप आसानी से दे सकते हैं। और यहाँ पे जो प्रश्न है कि बीटा किरणों के दो गुणों को लिखें, काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि बीटा किरणों के दो गुणों को लिखें। तो सबसे पहले लिखेंगे बीटा किरणों के दो गुण निम्नलिखित होते हैं। पहला, बीटा किरणें ऋणावेशित होती है और दूसरा है कि बीटा किरण का विराम द्रव्यमान विराम द्रव्यमान नाइन दशमलव एक गुने दस के पावर माइनस इकतीस के जी होता है और इसकी भेदन क्षमता जो होती है बीटा किरण के, यह अल्फा किरण से सौ गुना होता है, यानी कि अधिक होता है इसकी भेदन क्षमता। यानी कि अल्फा जो किरण है इसकी इस इससे बीटा किरणों की भेदन क्षमता सौ गुना ज़्यादा होता है। याद रखें, काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है।
और यहाँ पे प्रश्न है कि पी प्रकार के अर्धचालक को समझाएं। जरूर दीर्घ उत्तरीय देखिएगा क्योंकि दीर्घ उत्तरीय में पाँच नंबर मिलने वाले हैं और इस यानी कि बीस में से अगर दस बनाते हैं तो आपको बीस अंक मिलेंगे और छः में से अगर तीन बनाते हैं तो पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह अंक मिलेंगे। दीर्घ, दीर्घ उत्तरीय को जरूर देखकर जाइएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि पी प्रकार के अर्धचालक को समझाएं। तो सिलिकॉन तथा जर्मेनियम जैसे अर्धचालकों में संयोजी अशुद्धि जैसे वर्ग तेरह के तत्व beryllium, aluminium, gallium, indium, titanium मिलाने से प्राप्त अर्धचालक पी टाइप अर्धचालक कहलाता है। इसमें विद्युत का चालन धनावेशी छिद्रों के कारण होता है। बिल्कुल ही आसानी से समझेंगे कि सिलिकॉन तथा जर्मेनियम जैसे अर्धचालकों में संयोजी अशुद्धि वर्ग तेरह के तत्व मिलाने से प्राप्त अर्धचालक पी टाइप अर्धचालक कहलाता है। और वहीं एन और एन प्रकार का अर्धचालक कहता तो उसमें वर्ग पंद्रह के तत्व मिलाते, तो यहाँ पे पी प्रकार का पूछा है तो वर्ग तेरह के तत्व मिलाएंगे। और इसमें विद्युत का चालन धनावेशी छिद्रों के द्वारा होता है, धनावेशित होल के कारण होता है। और यहाँ पे जो प्रश्न है काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है, या तो आपके बोर्ड एग्जाम में ध्रुवीकरण पूछेगा, या तो व्यतिकरण पूछेगा, या तो विवर्तन पूछेगा। तीनों में से एक सवाल आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट रहने वाले हैं इस साल कि प्रकाश का ध्रुवीकरण को समझाइए। तो जब तरंगे या प्रकाश तरंगे किसी माध्यम में एक साथ संचारित होती है तो तरंग संचरण के परितः सममित की कमी प्रदर्शित करती है, प्रकाश का ध्रुवीकरण कहलाता है। बिल्कुल ही आसानी से समझेंगे कि जब तरंगे या प्रकाश तरंगे किसी माध्यम में एक साथ संचारित होती है तो तरंग संचरण के परितः सममित की कमी प्रदर्शित करती है तो प्रकाश का यही घटना ध्रुवीकरण कहलाता है। और विवर्तन में का क्या होता है कि जब प्रकाश की किरण किसी तीक्ष्ण किनारों से होकर गुजरता है तो वह मुड़ने की प्रक्रिया प्रकाश का विवर्तन कहलाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि आयाम मॉडुलन क्या है। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि आयाम मॉडुलन क्या है। तो मॉडुलन की वह प्रक्रिया जिसमें वाहक तरंग के आयाम में संदेश सिग्नल के आयाम के अनुसार परिवर्तित करते हैं उसे ही आयाम मॉडुलन कहते हैं और इसे संक्षिप्त में ए एम लिखा जाता है। जैसे हम लोग जब रेडियो देखते होंगे तो पीछे की तरफ जो कुंडी लगा रहता है, कभी ए एम लगाएंगे कभी एफ एम लगाएंगे, तो हम साधारण भाषा में कहते हैं कि जल्दी से एफ एम लगाइए तो इस पर ये गाना दे रहा है, चाहिए इस पर मैच चल रहा है। तो वहीं यहाँ पे आयाम मॉडुलन है कि इसे ए एम से सूचित करते हैं कि मॉडुलन की वह प्रक्रिया जिसमें वाहक तरंगों के आयाम में संदेश संदेश सिग्नल के आयाम के अनुसार परिवर्तित करते हैं उसे ही आयाम मॉडुलन कहते हैं और इसे संक्षिप्त में ए एम लिखा जाता है। दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है, इन प्रश्नों को आप सही से ज़रूर याद कर लीजिएगा, ये बोर्ड के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और यहाँ पे जो प्रश्न है कि विद्युत क्षेत्र रेखाओं से आप क्या समझते हैं, तो विद्युत विद्युत क्षेत्र रेखाओं से हम यही समझते हैं कि विद्युत क्षेत्र रेखाएं धनावेश से प्रारंभ होकर ऋणावेश पर समाप्त होती है, यानी कि पॉजिटिव से प्रारंभ होकर या निगेटिव की तरफ समाप्त हो जाती है। और विद्युत क्षेत्र रेखाएं विद्युतीय क्षेत्र में खींची गई ये काल्पनिक रेखाएं होती है और समान विद्युतीय क्षेत्र में खींची गई विद्युत क्षेत्र रेखाएं आपस में समान और एक दूसरे के समान समानांतर होती है। इस प्रकार से होंगी, समानांतर समान होगी लेकिन एक दूसरे के समानांतर होंगी, यानी कि कभी विद्युत क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काट सकती है किसी भी स्थिति में, क्योंकि यह समानांतर होने के कारण। और एक प्रश्न भी पूछा जाता है कि विद्युत क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को नहीं काट सकती है क्यों, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है। और यहाँ पे प्रश्न है कि संधारित्रों के श्रेणीबद्ध संयोजन को समझाएं। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है, ये भी प्रश्न है कि संधारित्रों के श्रेणीबद्ध संयोजन को समझाएं। तो जब किसी संधारित्र को ऋण प्लेट से दूसरे ऋण प्लेट से दूसरे संधारित्र के धन प्लेट से कमा दूसरे संधारित्र के ऋण प्लेट को तीसरे संधारित्र के धन प्लेट से जोड़ दिया जाए अथवा यही क्रम जारी रहे तो इस क्रम समूहन को श्रेणीबद्ध क्रम समूहन कहेंगे। यानी कि इस प्रकार से समझेंगे, जब धन आवेश को ऋण प्लेट से जोड़ा जाता है तब फिर धन प्लस को ऋण प्लेट से जोड़ा जाता है, फिर धन प्लस धन आवेश को ऋण प्लेट से जब जोड़ा जाता है तो वही क्रम चलता रहता है, तो यही क्रम समूहन संधारित्रों के श्रेणीबद्ध क्रम समूहन कहलाता है। और इसका जो सूत्र होता है वन अपन सी बराबर one upon C one plus one upon C two plus one upon C three dash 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 one upon C N हो जाएगा। बिल्कुल ही आसानी समझेंगे। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और ये, ये जो प्रश्न है काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि फैक्स से आप क्या समझते हैं। तो सर्वप्रथम लिखेंगे फैक्स का जो पूरा नाम होता है दोस्तों वह फैक्सिमाइल मशीन होता है। ये ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि फैक्स का पूरा नाम क्या होता है, तो फैक्सिमाइल मशीन जरूर याद रखिएगा। और इसकी सहायता से दस्तावेजों को हूबहू कॉपी करके यानी कि जीरोक्स करके एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से भेजा जाता है। बिल्कुल आसानी से समझेंगे कि फैक्स का पूरा नाम फैक्सिमाइल मशीन होता है दोस्तों, और इसकी सहायता से दस्तावेजों की हूबहू कॉपी एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से भेजा जा सकता है, यानी कि भेजा जाता है। बहुत ही आसान है और आपको एक से दो बार भी इस वीडियो को देख लेते हैं तो आपको फुल एंड फाइनल याद हो जाएगा। चैनल पर नए जुड़े हैं तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, अगर सब्सक्राइब भी नहीं करते तो कोई दिक्कत नहीं है, माने कोई बात नहीं है, बस इस चैनल के माध्यम से आप अच्छे रिजल्ट दे दीजिए, यही हमारा सौ परसेंट प्रयास रहेगा दोस्तों। बस आप शिद्दत से तैयारी करते जाइए और आप आपकी जो तैयारी है बहुत ही महत्वपूर्ण होगी बोर्ड के लिए, और आपका सपना भी इस साल पूरा होने वाला है।
नमन कोण क्या है और इसे नति कोण के नाम से भी जानते हैं, ये भी याद रखिएगा कि पृथ्वी के किसी स्थान पर बनने वाला वह कोण जो चुंबकीय याम्योत्तर में चुंबकीय क्षेत्र की दिशा और क्षैतिज के साथ बनता है, तो ऐसे कोण को नमन कोण या नति कोण के, के नाम से भी जानते हैं। तो पृथ्वी के किसी स्थान पर बनने वाला वह कोण जो चुंबकीय याम्योत्तर में चुंबकीय क्षेत्र की दिशा और क्षैतिज के साथ बनता है, तो ऐसे कोण को नति कोण या नमन कोण कहते हैं। आसानी से समझेंगे दोस्तों, और इन प्रश्नों को जरूर एक बार प्लीज़ करके एक बार कॉपी पर उतार कर इसे याद करिएगा, क्योंकि इन्हीं प्रश्नों में से ही बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं। इसे इग्नोर नहीं कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि परीक्षा बहुत ही नज़दीक आ गई है। तो इन प्रश्नों को आप सही से ज़रूर याद कर लीजिए, क्योंकि इसे ये सभी जो प्रश्न है मॉडल पेपर बिहार बोर्ड के द्वारा मॉडल पेपर जारी किया गया है, वो वहीं से यह प्रश्न लिया गया है, यानी कि जो जो उसमें था वहीं आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। और भी सेशन आएंगे बहुत ही महत्वपूर्ण, ताकि बोर्ड एग्जाम में आपका एक भी प्रश्न उत्तर ना छूटे, यानी कि 80 में 80 जरूर आए, ये हमारा 100% प्रयास रहेगा। और यहाँ प्रश्न है कि प्राथमिक इंद्रधनुष को समझाएं। तो प्राथमिक इंद्रधनुष में क्या होता है दोस्तों कि प्राथमिक इंद्रधनुष वैसा इंद्रधनुष होता है जिसका निर्माण दो बार अपवर्तन और एक बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन की क्रिया के फलस्वरूप होता है, प्राथमिक इंद्रधनुष कहलाता है। बिल्कुल आसानी से समझेंगे कि प्राथमिक इंद्रधनुष वैसा इंद्रधनुष होता है जिसका निर्माण दो बार अपवर्तन होता है और एक बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन यानी कि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है के फलस्वरूप जो होता है वही प्राथमिक इंद्रधनुष कहलाता है। वहीं इसके जगह पर अगर द्वितीय इंद्रधनुष पूछता, द्वितीयक इंद्रधनुष, तो इसे हम लोग इस प्रकार से लिखते हैं कि द्वितीयक इंद्रधनुष वैसा इंद्रधनुष होता है जिसका निर्माण दो बार अपवर्तन और दो बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, तो उसे ही द्वितीयक इंद्रधनुष कहते हैं। प्राथमिक में क्या होता है, दो बार अपवर्तन होता है और एक बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन, और द्वितीयक में दो बार अपवर्तन और दो बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, वहीं इसका अंतर है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निकट दृष्टि दोष क्या है। ये तो काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है, ये 5 नंबर में भी पूछा जाता है, यानी कि दृष्टि दोष क्या है और इनके प्रकारों को लिखें। ये 5 नंबर में ही प्रश्न पूछा गया, गया था बोर्ड एग्जाम में। और निकट दृष्टि दोष क्या है, तो वैसा दृष्टि दोष जिसमें नज़दीक की वस्तुएं साफ साफ दिखाई देती है जबकि दूर की वस्तुएं नहीं, ऐसे दृष्टि दोष को निकट दृष्टि दोष कहते हैं और इसका उपचार अवतल लेंस के द्वारा किया जाता है। वहीं अगर पूछता कि दूर निकट दृष्टि दोष में आगे अच्छे से समझ लेते हैं कि, कि निकट की वस्तुएं साफ साफ दिखाई देती है, दूर की वस्तुएं स्पष्ट नहीं दिखाई देती है, वहीं निकट दृष्टि दोष हो जाएगा। अगर दूर दृष्टि दोष यहीं पर पूछ लिया जाता कि दूर दूर दृष्टि दोष क्या है, तो दूर की वस्तुएं स्पष्ट और नज़दीक की वस्तुएं स्पष्ट नहीं, तो दूर दृष्टि दोष कहलाता है और इसमें उत्तल लेंस का व्यवहार किया जाता है। अगर ज़्यादा दूरदर्शिता कहता तो नज़दीक की वस्तुएं भी साफ नहीं दिखाई देती है और दूर की वस्तुएं भी साफ साफ दिखाई नहीं नहीं देती है, तो उस उसे ज़्यादा दूरदर्शिता कहते हैं और इसमें बाईफोकल लेंस का उपयोग करते हैं। बिल्कुल ही आसानी से याद कर सकते हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे जो प्रश्न है कि विद्युत अनुनाद को समझाएं, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि विद्युत अनुनाद क्या है। तो जब किसी चालक में विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है तो उस चालक में कंपन उत्पन्न होने लगता है, जिसे ही विद्युत अनुनाद कहते हैं। जैसे कपास हुई कंपास हुई धारावाही परिनालिका कि जब किसी चालक में विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है तो उस चालक में उत, कंपन उत्पन्न होने लगता है, जिसे ही विद्युत अनुनाद कहते हैं। जैसे कंपास हुई धारावाही परिनालिका, बिल्कुल ही आसानी से समझेंगे। और यहाँ पे सिक्सटी नंबर जो प्रश्न है, सोलह नंबर की माध्यम की चुंबकशीलता को बताएं। ये भी प्रश्न महत्वपूर्ण है बोर्ड के लिए कि किसी पदार्थ का वह गुण जो उस पदार्थ में चुंबकीय क्षेत्र स्थापित किए जाने पर उस पदार्थ द्वारा प्रदर्शित सहायता की मात्रा की माप बताता है, उसे ही माध्यम की चुंबकशीलता कहते हैं। अच्छे से समझेंगे कि किसी पदार्थ का वह गुण जो उस पदार्थ में चुंबकीय क्षेत्र स्थापित किए जाने पर उस पदार्थ द्वारा प्रदर्शित सहायता की मात्रा मात्रा की माप बताता है, उसे ही माध्यम की चुंबकशीलता कहते हैं। इन प्रश्नों को आप सही से जरूर कॉपी पर लिख लीजिएगा, क्योंकि इन्हीं प्रश्नों में से ही बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं। और यहाँ प्रश्न की एंड गेट को समझाइए। तो एंड गेट में दो या दो से अधिक इनपुट्स होते हैं पर आउटपुट केवल एक ही होता है। एंड गेट का आउटपुट तभी हाई होता है, यानी कि ऊंच होता है, जब सभी इनपुट हाई होते हैं, यानी कि सभी इनपुट ऊंच होते हैं। एंड गेट दो या दो से अधिक इनपुट्स पर मल्टीप्लिकेशन ऑपरेशन फॉर परफॉर्म करता है। और इतना न, नहीं लिखते हैं, अगर इतना भी आप लिख देते हैं तो आपको दो मार्क्स मिल जाएगा। तो आप आसानी से इस प्रश्न को समझ सकते हैं कि एंड गेट में दो या दो से अधिक इनपुट्स होते हैं पर आउटपुट केवल एक होता है, और एंड गेट का आउटपुट तभी हाई होता है जब सभी इनपुट हाई होते हैं। इतना भी लिख देते हैं तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा। तो चलिए अब अठारहवें प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे जो प्रश्न है कि बोर सिद्धांत की दो कमियों को लिखें। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि बोर सिद्धांत की दो कमियों को लिखें। तो बोर सिद्धांत की दो कमियां निम्न है। पहला, बोर सिद्धांत द्वारा एक इलेक्ट्रॉन वाले परमाणु या आयन के रेखीय स्पेक्ट्रम की व्याख्या की जा सकती है, रेखीय स्पेक्ट्रम की व्याख्या की जा सकती है, परंतु वे परमाणु जिनमें अधिक इलेक्ट्रॉन होते हैं उनके रेखीय स्पेक्ट्रम की व्याख्या नहीं की जा सकती। ये प्रथम उनकी कमियां थी कि एक इलेक्ट्रॉन वाले परमाणु या आयन के रेखीय स्पेक्ट्रम की व्याख्या की जा सकती है, परंतु वे परमाणु जिनमें अधिक इलेक्ट्रॉन होते हैं उनके रेखीय स्पेक्ट्रम व्याख्या नहीं की जा सकती। यहाँ पे दो बार लिखा गया था की व्याख्या की व्याख्या, तो एक बार काट देंगे। और दूसरा था इनकी कमियां कि उच्च विभेदन क्षमता वाले एक स्पेक्ट्रम दर्शी यंत्र से पता लगा लगा कि ये रेखा नहीं है परंतु कई रेखाओं का समूह है, यानी कि उच्च विभेदन क्षमता वाले स्पेक्ट्रम दर्शी यंत्र से पता लगा कि ये रेखा नहीं है परंतु ये कई रेखाओं का समूह है। ये इनकी दूसरी कमियां थी। तो हमको दो ही कमियां बताना था, तो आपको दो कमियां अब तक के मालूम हो गए होंगे। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ प्रश्न है कि चालन बैंड क्या है, तो चालन पट्टी से आप क्या समझते हैं? तो ऐसा बैंड जिसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं चालन बैंड कहलाते हैं। और चालन पट्टी में चालक इलेक्ट्रॉन होते हैं और इन इलेक्ट्रॉनों द्वारा धारा प्रवाह होता है, नहीं कि धारा आई प्रवाह होता है, धारा का मात्रक एम्पियर होता है। यह भी याद रखिएगा कि ऐसा बैंड जिसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं और चालन बैंड कहलाते हैं। चालन पट्टी में चालन इलेक्ट्रॉन होते हैं और इन इलेक्ट्रॉनों द्वारा धारा प्रवाह होता है। तो चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ से स्टार्ट होता है पाँच नंबर वाला प्रश्न। तो इन पांच प्रश्नों वालों को अच्छे से जरूर तैयार कर लीजिएगा कि बोर्ड एग्जाम में इससे लगभग दो से तीन प्रश्न होता रहने वाले हैं बोर्ड एग्जाम में सेम टू सेम। तो एक चल कुंडली गैल्वेनोमीटर की बनावट और क्रियाविधि को बताएं। क्रियाविधि या सिद्धांत भी यहाँ पर लिख, लिखा जा सकता था, लेकिन क्रियाविधि को बताएं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो यह एक प्रकार का सुग्राही यंत्र है जिसकी सहायता से अल्प धारा यानी कि थोड़ी सी धारा की माप की जाती है। इस चित्र को अच्छे से आप जब बनाएगा तो पेंसिल से ज़रूर बनाएगा। तो यहाँ पे हम पेन से बना दिए हैं, तो आपको सम, किसी तरह समझ में आना चाहिए दोस्तों। ये हम हमारा प्रयास रहेगा कि आपको किसी तरह से समझ में आ जाए और बोर्ड एग्जाम में आप एक भी प्रश्नोत्तर छोड़ कर न आए। जितने भी प्रश्नोत्तर पूछा जा रहा है आप उनका आंसर दे कर आएँ, यानी कि जो भी आप आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे दो संयोजक के टी वन और टी टू है और यहाँ पे मोरोर टोपी है और एक फास्फर ब्रांच की पत्ती है ये, और यहाँ पे एक दर्पण लगा हुआ है। इस प्रकार से आप चित्र बनाएंगे। ये जो है नॉर्थ चुंबक और यहाँ पे साउथ चुंबक मैग्नेटिक। तो ये शक्तिशाली चुंबक है और ये एल्युमिनियम की एक परत है, इसमें जास्ता सॉरी इसमें तांबा की एक के परत लपेटी गई है और यहाँ पे जो है ये स्प्रिंग है और यहाँ पे संयोजक पेंच है, यानी कि जो जो चीज़ इस पर इसमें दिया गया है यहाँ पे वहीं इसमें बनावट में लिख देंगे बिल्कुल ही आसानी से। तो बनावट में क्या होगा, जो जो चीज़ इस पर यानी कि चित्र में दिया है वही बनावट में लिखते हैं। तो यहाँ पे आएंगे बनावट में कि इसमें फास्फर ब्रांच की एक पत्ती होती है, ऊपर देखे थे, जिसमें एक आयताकार कुंडली के रूप में एल्युमिनियम का फ्रेम लटका रहता है और इस एल्युमिनियम के फ्रेम पर तांबे की तार अनेक फेरे लपेटे हुई रहती है, तांबे की तार हम ऊपर बोले थे। और कुंडली का संबंध जो दो संयोजक पेंजो टी वन और टी टू से होता है और इस कुंडली का संबंध एक दर्पण से भी होता है। यहाँ पे टी वन और टी टू ऊपर देखे थे, दो संयोजक पेंज है और यहाँ पे स्प्रिंग है भी और यहाँ पे एक फास्फर ब्रांच की एक पत्ती है और यहाँ पे एक दर्पण भी लगा हुआ है। तो जो जो चीज़ यहाँ पे है वही बनावट में लिख देंगे। और चलिए इसके सिद्धांत या कार्यविधि को देखते हैं। उम्मीद करते हैं इतना आपको समझ में आया, आया होगा कि इसमें फास्फर ब्रांच की एक पत्ती होती है जिसमें एक आयताकार कुंडली के रूप में एल्युमिनियम का फ्रेम लटका रहता है और इस एल्युमिनियम के फ्रेम पर तांबे की एक तार अनेक फेरे लपेटे हुई रहती है और कुंडली का संबंध दो संयोजक पेंजो टी वन तथा टी टू से होता है और इस कुंडली का संबंध एक दर्पण से भी होता है। तो चलिए नेक्स्ट को देखते हैं और यहाँ पे कार्य एवं सिद्धांत को देखेंगे कि कार्यविधि। सबसे पहले जब कुंडली में धारा प्रवाहित होती है तो एक बल युग्म का आघूर्ण कार्य करने लगता है और वही बल युग्म में जीटा बराबर होता है I B S N sine theta, और जहां आई धारा है, बी चुंबकीय क्षेत्र है और जीटा जो है बल युग्म आघूर्ण है, एन तांबे की तार की फेरों की संख्या है और ये कुंडली के तल का क्षेत्रफल, यानी कि जो जो चीज़ यहाँ पे दे दिया गया वही आपको यहाँ पे बता दिया गया है कि सबसे पहले जब कुंडली में धारा प्रवाहित होती है यानी कि आई धारा प्रवाहित होती है तो एक बल युग्म आघूर्ण कार्य करने लगता है और वही बल युग्म में जीटा बराबर I B A N sine theta होता है। और वहीं जब इस प्रकार से आएंगे तो इतना ही आपको सिद्ध करना था कि जब कुंडली में धारा बह रही हो, होती है तो फास्फर ब्रांच की एक फास्फर ब्रांच की पत्ती में ऐंठन उत्पन्न हो जाती है और यही ऐंठन ही धारा के समानुपाती होती है, यानी कि आई समानुपाती फाइव हो जाएगा। इतना ही आपको सिद्ध करना था, बिल्कुल ही आसानी से समझ सकते थे, ऊपर आप समझ गए होंगे। और यहाँ पे इतना लिख देते हैं तो आपको पाँच अंक मिल जाएगा। तो चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न को देख लेते हैं।
और यहाँ पे प्रश्न भी है कि मानव दृष्टि दोष को समझाइए एवं उनके निवारण के उपाय भी बताएं। तो हम बताए थे दृष्टि दोष और निकट दृष्टि दोष, दीर्घ दृष्टि दोष और जरा दूरदर्शिता। तो दृष्टि दोष को सर्वप्रथम देखेंगे। इन सभी प्रश्नों को एक कॉपी पर जरूर उतार लीजिएगा क्योंकि इससे बाहर अब आने वाला नहीं है। तो किसी कारणवश नेत्र की फोकस दूरी बढ़ जाना या घट जाना या स्पष्ट प्रतिबिंब का रेटिना पर न बनना ही दृष्टि दोष कहलाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि किसी कारणवश नेत्र की फोकस दूरी का बढ़ जाना या घट जाना या स्पष्ट प्रतिबिंब का रेटिना पर न बनना ही दृष्टि दोष कहलाता है। और जो दृष्टि दोष होता है यह मुख्यतः तीन होता है, लेकिन आपको चार बताया जाएगा क्योंकि उससे भी एक प्रश्न पूछा जाता है। तो मुख्यतः तीन होती है, लेकिन दृष्टि दोष चार प्रकार का होता है, यह भी याद रखिएगा। क्या होता है, इसमें अबिंदुकता जुड़ जाता है, अबिंदुकता। तो निकट दृष्टि दोष आप पढ़े होंगे, बिल्कुल ही आसानी से समझ में आया होगा कि वैसा दृष्टि दोष जिसमें नज़दीक की वस्तुएं साफ तथा स्पष्ट दिखाई पड़ती है परंतु दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती है, ऐसे दृष्टि दोष को निकट दृष्टि दोष कहते हैं। और इसका जो निवारण है, आगे कारण जान लेते हैं कि ये क्यों होता है। तो कारण क्या होता है कि इसमें नेत्र गोला का लंबा हो जाना, अर्थात नेत्र लेंस और रेटिना के बीच की दूरी बढ़ जाना, और, और दूसरा है पे दूरी का ही बढ़ जाना होता है नेत्र गोला का। नेत्र गोला क्या होता है, इसमें लंबा हो जाता है, अर्थात नेत्र लेंस और रेटिना के बीच की दूरी बढ़ जाता है। और इसका निवारण जो होता है दोस्तों वह अवतल लेंस के द्वारा होता है। और तो चलिए दीर्घ दृष्टि दोष के बारे में जान लेते हैं दूसरा। तो दूसरा है दीर्घ दृष्टि दोष। तो दीर्घ दृष्टि दोष में क्या होता है, इसमें दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती है परंतु नज़दीक की वस्तुएं साफ नहीं दिखाई देती है, दृष्टि दोष कहलाता है। और दीर्घ दृष्टि दोष में क्या होता है, कारण कि नेत्र गोला का छोटा हो जाना और दूसरा है फोकस दूरी का बढ़ जाना। और दीर्घ दृष्टि दोष का जो निवारण होता है दोस्तों वह उत्तल लेंस के द्वारा होता है। बिल्कुल ही आसानी से समझेंगे कि वैसा दृष्टि दोष जिसमें दूर की वस्तुएं साफ तथा स्पष्ट दिखाई देती है परंतु नज़दीक की नहीं, ऐसे दृष्टि दोष को दीर्घ दृष्टि दोष कहते हैं। और जो कारण होता है वह नेत्र गोला का छोटा हो जाना और फोकस दूरी का बढ़ जाना होता है। और इसका जो निवारण होता है वह उत्तल लेंस के द्वारा किया जाता है। और ज़्यादा दूरदर्शिता में क्या होता है दोस्तों कि वैसा दृष्टि दोष जिसमें न दूर की और न ही नज़दीक की वस्तुएं साफ तथा स्पष्ट दिखाई देती है, तो ऐसे दोष को ज़्यादा दूरदर्शिता कहते हैं। और इसका जो कारण होता है दोस्तों आँख की समंजन क्षमता खो जाना, और इसकी जो निवारण होता है द्विफोकसी या बाइफोकल लेंस से इसका निवारण किया जाता है दोस्तों। तीन भी लिखते हैं तो आपको फुल एंड फाइनल दे दिया जाएगा अंक। तो यहाँ पे चौथा है, चौथा देख लेते हैं कि अबिंदुकता से आप क्या समझते हैं, तो उसका प्रकार है दृष्टि दोष का कि अबिंदुकता। तो ऐसा दृष्टि दोष जिसमें कोई व्यक्ति क्षैतिज रेखाओं और उद्र उदर्ग रेखाओं में अंतर स्पष्ट नहीं कर पाता है, तो ऐसे दोष को अबिंदुकता कहते हैं। इसमें क्या होता है कि नेत्र की कॉर्निया असमान हो जाना और इसका जो निवारण होता है वह बेलनाकार लेंस होता है। इसमें क्या होता है दोस्तों, वह न तो क्षैतिज यानी जो इस पर खड़ा है और यहाँ पे जो यहाँ पे क्षैतिज है, देखिए उठा हुआ और जो बैठा हुआ है उसमें अंतर ही स्पष्ट नहीं कर पाता है कौन सा उठा है और कौन सा सूता है, ठीक। तो क्षैतिज और उदर्ग रेखा में अंतर स्पष्ट नहीं कर पाता है तो वहीं अबिंदुकता होता है और इसका जो निवारण होता है वह बेलनाकार लेंस के द्वारा होता है। तो चलिए अब नेक्स्ट दीर्घोत्तरीय प्रश्नों को देखते हैं। और यहाँ पे पूछा गया था कि प्रतिचुंबकीय पदार्थ, अनुचुंबकीय पदार्थ और लौह चुंबकीय पदार्थ को समझाइए। ये काफ़ी वीवीआई प्रश्न है, ये बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। इन प्रश्नों का एक बार सही से कॉपी पर जरूर उतार कर याद करिएगा, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में इससे बाहर आप दीर्घोत्तरीय आने वाला नहीं है। अगर आएगा भी तो नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दिया जाएगा दो से तीन, और इसे हम लोग आसानी से समझेंगे कि सबसे पहले प्रतिचुंबकीय पदार्थ को देख लेते हैं कि ऐसे पदार्थ जो चुंबक के पास लाया जाए तो वे अपने आप को अक्ष बनाकर ध्रुव के साथ खड़े हो जाते हैं, तो ऐसे पदार्थ को प्रतिचुंबकीय पदार्थ कहते हैं। जैसे एंटीमनी हो गया, बिस्मथ हो गया, जिंक हो गया। या याद रखिएगा बोर्ड एग्जाम में भी पूछा जाता है ऑब्जेक्टिव में कि एंटीमनी कौन सा पदार्थ है, तो यह प्रतिचुंबकीय पदार्थ है, और जिंक और बिस्मथ भी याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है। और यहाँ पे जो प्रश्न है कि अनुचुंबकीय पदार्थ क्या है, तो ऐसे पदार्थ जो क्षर चुंबक के द्वारा न्यून बल से आकर्षित यानी कि थोड़े से बल से आकर्षित होते हैं, तो ऐसे चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में चुंबकित हो जाते हैं, तो अनुचुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। जैसे एल्युमिनियम हो गया, सोडियम हो गया, कैल्शियम हो गया। तो ऐसे पदार्थ जो क्षर चुंबक के द्वारा न्यून बल से आकर्षित होते हैं तथा इसे चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में चुंबकित हो जाते हैं, अनुचुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। जैसे एल्युमिनियम, सोडियम और कैल्शियम। ये ऑब्जेक्टिव के लिए याद रखिएगा कि अनुचुंबकीय पदार्थ के महत्वपूर्ण उदाहरण याद रखिएगा। और यहाँ पे आता है लास्ट लौह चुंबकीय पदार्थ। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कि लौह चुंबकीय पदार्थ क्या है, तो ऐसे पदार्थ जो छड़ चुंबक के द्वारा प्रबल बल से आकर्षित होते हैं, बहुत ही खतरनाक बल से आकर्षित होते हैं, यानी कि जल्दी से ही सड़ जाते हैं। तो इससे इसे चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर चुंबक चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में चुंबकित हो जाते हैं तो लौह चुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। एक बार और इसे अच्छे से देख लेते हैं कि ऐसे पदार्थ जो छड़ चुंबक के द्वारा प्रबल बल से आकर्षित होते हैं तथा इसे चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में चुंबकित हो जाते हैं, यानी कि उधर ही यह जाने लगते हैं, तो लौह चुंबकीय पदार्थ कहलाता है। जैसे कोबाल्ट हो जाएगा, लोहा हो जाएगा, निकेल होगी हो जाएगा, ये सभी लौह चुंबकीय पदार्थ के उदाहरण होते हैं। इसमें से तीनों में से एक जरूर आपके बोर्ड एग्जाम में रहेगा कि निकेल कौन सा पदार्थ है, तो लौह चुंबकीय है, लोहा कौन सा पदार्थ है, एफी कौन सा पदार्थ है, तो लौह चुंबकीय, कोबाल्ट कौन सा पदार्थ है और जीडी कौन सा पदार्थ है, ये सभी लौह चुंबकीय पदार्थ है। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देख लेते हैं। और यहाँ पे जो प्रश्न है कि विचलन रहित वर्ण विक्षेपण के लिए आवश्यक शर्तों को लिखें। तो दो प्रिज्म में बनाएंगे इस प्रकार से, आप अच्छे से देख लीजिए, इसे आप आसानी से कॉपी पर बनाएंगे। और एक तरफ mu mu A mu mu dash और म्यू डैश ए, ठीक इस प्रकार से हम बनाएंगे। तो इसमें क्या है कि माना कि दो पतले प्रिज्म आपस में एक दूसरे के विपरीत आधार के रूप में जुड़े हुए हैं, यानी कि एक दूसरे के विपरीत है, ठीक। और एक अपवर्तक कोण ए और दूसरे का अपवर्तक कोण ए डैश है। यहाँ पे एक का अपवर्तक कोण ए है और दूसरे का अपवर्तक कोण ए डैश है, ठीक। और कुल विचलन जो हम पढ़े होंगे ऑब्जेक्टिव में कि कुल विचलन कोण सिग्मा बराबर होता है sigma one plus sigma two, ठीक। और यहाँ पे सिग्मा का मान जीरो दे देंगे और हम पढ़े होंगे कि म्यू म्यू में से एक हटा लेंगे और बाद में जो आया है उसमें ए जोड़ देंगे, तो ए से गुना कर देंगे। तो पहले के लिए ये हो जाएगा सिग्मा वन के लिए, और सिग्मा टू के लिए क्या होगा, यहाँ पे म्यू डैश हो जाएगा, म्यू डैश से और यहाँ पे माइनस एक और यहाँ पे ए डैश, ठीक, ए डैश यहाँ पे है, उस उसका मान हो जाएगा। और इसमें क्या होता है कि यहाँ पे प्लस में है, यहाँ पे जीरो से बराबर कर देंगे तो एक आ जाएगा इधर माइनस में, तो इसको भेज देंगे इस साइड बराबर के इस साइड, तो यह हो जाता है माइनस में। तो ए डैश का ही मान हमको ज्ञात करना है, तो यह माइनस में हो जाता है तो माइनस यहाँ पे ए डैश हो जाएगा, तो वो यह माइनस जब बराबर के इस साइड जाएगा तो माइनस म्यू माइनस एक इंटू ए बाटा म्यू माइनस वन हो जाएगा। इस प्रकार से आप ज्ञात कर सकते हैं, तो आपको फुल एंड फाइनल पाँच अंक मिल जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से इतना ही प्रश्नों को दे, देखेंगे और इस वीडियो को अगर एक से दो बार भी अच्छे से पढ़ लेते हैं, तैयारी कर लेते हैं और इन प्रश्नों को आप सही से एक कॉपी पर उतार कर प्रैक्टिस करते हैं तो अब बोर्ड एग्जाम में एक भी प्रश्न उत्तर नहीं छूटेगा। अगर ये सेशन आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए जुड़े हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नए वीडियो में नई उम्मीदें के साथ। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।